Hi guys, welcome back to the channel. आज के इस Video का टॉपिक है Notepad. यहाँ से हम डिस्कस करने वाले हैं concept plus questions plus important shortcut keys जो एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो अगर आप Notepad पे अच्छी कमांड बनाना चाहते हैं तो ये Video आपके लिए है। आप चाहते हैं कि एग्ज़ाम में कहीं से भी किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाए और आप उसका आंसर बता पाएँ तो Video एंड तक देखना है। विदाउट डिले शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, what is Notepad? Notepad क्या है ये समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसे अच्छे से समझ लेते हैं तो समझ जाइए कि हाफ जो है आपने क्लियर कर लिया है Notepad को। यहाँ से कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। Notepad is a simple text editor. Notepad एक सिंपल टेक्स्ट एडिटर है, आपको रटने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप समझ लेंगे तो एक ही बार में याद हो जाएंगे। That comes pre installed with Microsoft Windows operating system, जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में पहले से इंस्टॉल आता है। It is a basic application, ये एक बेसिक एप्लीकेशन है जो यूज़र को अलाउ करता है टेक्स्ट फाइल क्रिएट करने में, एडिट करने में और व्यू करने में। Notepad only supports plain text. Notepad जो है ये केवल प्लेन टेक्स्ट को सपोर्ट करता है। It does not support advanced formatting features like bold, italic etcetera. ये बोल्ड, इटैलिक आदि जैसे एडवांस फॉर्मेटिंग फीचर्स जो होते हैं इसे सपोर्ट नहीं करता है। अगर आप किसी टेक्स्ट पे कलर अप्लाई करना चाहते हैं, बोल्ड करना चाहते हैं टेक्स्ट को, अंडरलाइन करना चाहते हैं, इटैलिक करना चाहते हैं, साइज़ को बढ़ाना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें आप Notepad में नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये केवल प्लेन टेक्स्ट को सपोर्ट करता है। अगर आप इन सभी फॉर्मेटिंग को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको वर्ड प्रोसेसर का इस्तेमाल करना होगा। Notepad में आप नहीं कर सकते हैं कि क्योंकि ये सिंपल टेक्स्ट एडिटर है। क्लियर है? चलिए अब यहाँ पे हम देखेंगे कि Notepad का यानी कि Notepad इस्तेमाल करने का पर्पस क्या है। जब भी कोई एप्लीकेशन को डिज़ाइन किया जाता है तो उसका कुछ ना कुछ पर्पस होता है और कुछ फीचर्स होते हैं, यानी कि विशेषताएं होती हैं। तो पहले हम देखते हैं कि Notepad इस्तेमाल करने का पर्पस क्या है, इसके बाद हम देखेंगे इसकी विशेषताएं क्या हैं। इसका यूज़ मुख्य रूप से उन टास्क के लिए किया जाता है जिनमें बिना किसी फॉर्मेटिंग के सरल पाठ शामिल होते हैं, यानी कि सिंपल टेक्स्ट इंक्लूड होता है।
जैसे कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स को संपादित करना यानी कि एडिट करना, स्क्रिप्ट लिखना, नोट्स लेना, क्विक नोट्स लेना, ये सारी चीज़ें जो है इसके लिए Notepad जो है मेनली इस्तेमाल किया जाता है। अब हम देखेंगे कि Notepad के कौन-कौन से फीचर हैं। तो सबसे फर्स्ट पॉइंट है plain text editing. You can enter, modify and delete text in a notepad document. आप एक Notepad डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट को एंटर कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये पहला फीचर है। सेकंड देखिए, ओपन एंड सेव। Notepad आपको अलाउ करता है एग्जिस्टिंग टेक्स्ट फाइल्स को ओपन करने के लिए। एग्जिस्टिंग टेक्स्ट फाइल्स का मीनिंग क्या है? ऐसी Notepad की फाइल जो आपके सिस्टम में ऑलरेडी आपने सेव करके रखा है और नई फाइल क्रिएट करने के लिए आपको अलाउ भी करता है सेव करने के लिए। तीसरा पॉइंट है basic search and replace. Notepad आपको प्रोवाइड करता है simple search and replace function to find specific words और phrases in in the text. Text में किसी स्पेसिफिक वर्ड्स और फ्रेजेस को फाइंड कर सकते हैं, तो ये भी आपको Notepad जो है प्रोवाइड करता है। फोर्थ पॉइंट है नो फॉर्मेटिंग। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि Notepad एक सिंपल टेक्स्ट एडिटर है, तो इसमें कोई भी फॉर्मेटिंग नहीं होती है, ये किसी भी फॉर्मेटिंग को सपोर्ट नहीं करता है। जैसे कि अगर आप इमेजेस को इंसर्ट करना चाहते हैं, फॉन्ट के स्टाइल्स को चेंज करना चाहते हैं, फॉन्ट के साइज़ को बढ़ाना घटाना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें ये प्रोवाइड आपको नहीं करता है, सपोर्ट नहीं करता है। Notepad बेसिकली जो है डील्स करता है प्लेन टेक्स्ट के साथ में। फिफ्थ पॉइंट है लाइट वेट। Notepad जो है एक लाइट वेट एप्लीकेशन है जो क्विकली स्टार्ट होता है और सबसे ज़्यादा सूटेबल होता है सिंपल टेक्स्ट एडिटिंग टास्क को करने के लिए। तो ये हो गया कि Notepad क्या है, Notepad इस्तेमाल करने का प्राइमरी पर्पस क्या है, Notepad के कौन-कौन से फीचर हैं। अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो आप इसे एज it is लिख देंगे तो आपके एक भी नंबर नहीं कटने वाले हैं। अब हम देखेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो competitive exams में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला है व्हाट इज Notepad. बताइए Notepad क्या है। तो यहाँ पे दिया गया है A computer virus, B hardware, C text editing software, D है इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर। तो आंसर क्या होगा? उम्मीद करते हैं आपने राइट आंसर सोचा होगा, C text editing software. Notepad एक टेक्स्ट एडिटिंग सॉफ्टवेयर है। ठीक है, चलिए Which one of the following is the correct way to open a notepad application? निम्नलिखित में से कौन सा Notepad एप्लीकेशन ओपन करने का सही तरीका है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ए, बी, सी और डी दिया गया है, तो आप इन सभी को एक बार रीड कर लीजिएगा। हम आपको डायरेक्ट आंसर बताते हैं ताकि आपका टाइम सेव हो। तो Notepad को ओपन करने का सही तरीका होता है विंडोज़ बटन पे क्लिक करना, देन आप क्लिक करेंगे ऑल ऐप्स पे, वहाँ पे आपको विंडोज़ एक्सेसरीज दिखाई देता है, इस पे क्लिक करना है, वहाँ से आप Notepad को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये होता है Notepad ओपन करने का सबसे अच्छा और सिंपल तरीका, सही तरीका। एक और मेथड होता है Notepad को ओपन करने के लिए, आप नोट कर सकते हैं कीबोर्ड में आपको प्रेस करना है विंडो की के साथ में आर, तो रन कमांड ओपन होता है। वहाँ पे आपको टाइप करना है Notepad और एंटर की प्रेस करना है, तो Notepad ओपन हो जाएगा। तो दोनों में से कोई भी तरीका जो है आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, तो आप दोनों याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, What is the primary purpose of Notepad? बताइए Notepad का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? यहाँ पे भी आपको ए, बी, सी और डी मिल जाते हैं। आंसर होगा C, editing plain text files. Plain text files को एडिट करना Notepad का प्राइमरी पर्पस है। The primary purpose of Notepad is to serve as a simple text editor for plain text files. Notepad का प्राइमरी पर्पस है सिंपल टेक्स्ट एडिटर की तरह काम करना प्लेन टेक्स्ट फाइल्स के लिए। It is a basic application, ये एक बेसिक एप्लीकेशन है जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आता है। इसे डिज़ाइन किया गया है for quick and easy editing of text without any formatting, यानी कि बिना किसी फॉर्मेटिंग के टेक्स्ट को क्विकली और इजीली एडिट करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। What is the extension of file which with which Notepad document is saved? File का एक्सटेंशन क्या है जिसके साथ Notepad डॉक्यूमेंट सहेजा जाता है, यानी कि सेव किया जाता है? तो राइट आंसर यहाँ पे होगा A, dot T X T. Notepad जो है ये एक टेक्स्ट फाइल है और इसका एक्सटेंशन होता है डॉट टी एक्स टी, याद रखिएगा।
If a sentence is flowing out of screen in Notepad then which option is not active. यदि कोई सेंटेंस Notepad में स्क्रीन से बाहर बह रहा है यानी कि फ्लो हो रहा हो तो कौन सा विकल्प जो है सक्रिय नहीं है यानी कि एक्टिव नहीं है। जब आप कुछ भी टाइप करते हैं तो आपका सेंटेंस क्या होता है, वो स्क्रीन के बाहर जाते रहता है, नीचे लाइन पे नहीं आता है। तो इसका मतलब है कि वर्ड रैप नाम का जो ऑप्शन है या कह सकते हैं फीचर है, ये एक्टिवेट नहीं है। अगर आप इसे चेक कर देते हैं यानी कि एक्टिव कर देते हैं तो जैसे ही आप टाइप करना शुरू करते हैं और स्क्रीन ख़त्म होता है तो आपका सेंटेंस नीचे लाइन में आपको दिखाई देने लगता है, एंटर की, आ, प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये बहुत ही कमाल का फीचर है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाता है। How many menus और tabs are there in Notepad? बताइए Notepad में कितने मेन्यू और टैब होते हैं। तो Notepad की बात हो रही है तो Notepad में टोटल फाइव मेन्यूज होते हैं। कौन-कौन से होते हैं तो यहाँ पे देखिए फाइल होता है, एडिट होता है, फॉर्मेट है, व्यू है और हेल्प। तो ये पांच मेन्यू आपको ट्रेडिशनल Notepad एप्लीकेशन में देखने को मिलेंगे। Notepad प्लस प्लस में आपको तीन ही जो है, आ, टैब देखने को मिलते हैं। तो आज हम Notepad प्लस प्लस डिस्कस नहीं कर रहे हैं, Notepad प्लस प्लस के बारे में हम डिटेल में प्रैक्टिकल के साथ डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं। Which menu in Notepad has only two options, word wrap and font? बताइए Notepad के किस मेन्यू में केवल दो विकल्प हैं, वर्ड रैप और फॉन्ट। तो ये जो है Notepad के किस मेन्यू में पाया जाता है, तो आंसर होगा D, format menu. Edit, view, file और फॉर्मेट, ये सारे जो है मेन्यू Notepad में मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको क्या बताना है कि वर्ड रैप और फॉन्ट, ये जो दो ऑप्शन है ये कहाँ पे पाया जाता है, तो ये फॉर्मेट मेन्यू में पाया जाता है। Which menu bar is not found in Notepad? बताइए Notepad में कौन सा मेन्यू बार नहीं पाया जाता है? व्यू, फाइल, इंसर्ट और डी है हेल्प। तो आंसर क्या होगा? सी होगा। इंसर्ट मेन्यू जो है Notepad में नहीं पाया जाता है। आप व्यू फाइंड कर सकते हैं, फाइल को, अ, पा सकते हैं, हेल्प को पा सकते हैं, एडिट को पा सकते हैं, फॉर्मेट को पा सकते हैं, लेकिन इंसर्ट मेन्यू नहीं दिया गया है।
How can you search for specific text within Notepad? आप Notepad के भीतर स्पेसिफिक टेक्स्ट कैसे फाइंड यानी कि सर्च कर सकते हैं? तो यहाँ पे आपको दिया गया है A search, B find, C search and find और डी है टेक्स्ट सर्च। आंसर होगा बी, फाइंड का इस्तेमाल आपको करना होगा। यहाँ पे देखिए, to search for specific text within Notepad you can use the find option. किसी स्पेसिफिक टेक्स्ट को Notepad के अंदर सर्च करने के लिए आपको फाइंड ऑप्शन का इस्तेमाल करना होगा। ये आपको अलाउ करता है टू फाइंड एंड हाईलाइट किसी स्पेसिफिक वर्ड और फ्रेज को टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में फाइंड और हाईलाइट करने के लिए ये अलाउ करता है फाइंड का ऑप्शन। तो आपको टेक्स्ट फाइंड करना है तो फाइंड का इस्तेमाल करेंगे। Search, search and find, text search, ये सभी रॉन्ग है, ये ऑप्शन आपको प्रोवाइड ही नहीं किया गया है। What should be clicked to open a previous saved file while working with Notepad application? Notepad application के साथ काम करते समय पिछली सहेजी गई फाइल यानी कि प्रीवियस सेव की गई फाइल को खोलने के लिए यानी कि ओपन करने के लिए क्या क्लिक करना चाहिए, बताइए। ए है फाइल देन ओपन पे क्लिक करेंगे, बी है फाइल देन प्रिंट, सी है फाइल सेव एज और डी है फाइल सेव। तो जो फाइल प्रीवियसली सेव की गई है आपके सिस्टम में, Notepad एप्लीकेशन के साथ उसे ओपन करने के लिए हमें क्या करना होगा, फाइल पे क्लिक करना होगा, देन ओपन पे क्लिक करना होगा। तो Notepad से रिलेटेड जितनी भी फाइल सेव होगी आपके सिस्टम में आपको डिस्प्ले होती है, वहाँ से आप जिस भी फाइल को ओपन करना चाहते हैं सिलेक्ट करके डबल क्लिक करेंगे तो ओपन हो जाता है। Can we change the size of selected text in Notepad? क्या हम Notepad में सिलेक्टेड टेक्स्ट का साइज बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं? यानी कि अगर आप, आ, इंक्रीज करना चाहते हैं या डिक्रीज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, यस नो। तो ट्रेडिशनल Notepad एप्लीकेशन में ये आप नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बी होगा, नो यू कैन नॉट, यानी कि आप नहीं कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, Can we can we zoom in और zoom out in notepad? क्या हम Notepad में जूम इन या जूम आउट कर सकते हैं? Yes no. जूम इन का मतलब है जूम को बढ़ा सकते हैं, जूम को घटा सकते हैं या नहीं। ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है तो आंसर होगा बी नो। आप Notepad में जूम को बढ़ा घटा भी नहीं सकते हैं, ये भी फीचर आपको नहीं दिया गया है। Which one of the following should be clicked to save the existing Notepad window? मौजूदा Notepad विंडो को सहेजने के लिए निम्नलिखित में से किस पर क्लिक करना चाहिए? यानी कि Notepad की एक फाइल है जो सेव आपके सिस्टम में ऑलरेडी है, आपने ओपन किया, उसमें कुछ भी काम किया, अब आप उसे, अ, सेव करना चाहते हैं तो किस पे क्लिक करेंगे? फाइल, एडिट, सेव, प्रिंट। तो आपने सोचा होगा कि हम सेव पे क्लिक करेंगे, लेकिन यहाँ पे आंसर होगा ए, फाइल पे आपको क्लिक करना होगा। अगर एग्जाम में फाइल दिया गया है तो आपको फाइल पे टिक करना है, अगर फाइल नहीं दिया गया है तब आप सेव पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे रीजन देखिए, to save the existing notepad window you should you should click on file and then select save और सेव एज। यानी कि अगर आप एग्जिस्टिंग Notepad विंडो को सेव करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको फाइल पे क्लिक करना होगा, देन आप सेव या सेव एज को सिलेक्ट करेंगे। The file menu typically contains options related to file management including saving and opening files. File menu जो होता है इसमें फाइल मैनेजमेंट से रिलेटेड ऑप्शंस आपको दिए जाते हैं, जैसे कि आप फाइल को सेव कर सकते हैं, ऑलरेडी सेव फाइल्स को ओपन कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती है। और शॉर्टकट की आप कंट्रोल एस का इस्तेमाल करके एग्जिस्टिंग Notepad विंडो को सेव कर, सेव कर सकते हैं। तो ये, ये में, अगर आप इन मेथड को इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो सिंपली आप कंट्रोल एस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे शॉर्टकट की आपसे नहीं पूछा था, तो यहाँ पे अगर ऑप्शन में फाइल है तो आप फाइल पे टिक करेंगे, अगर फाइल नहीं दिया गया है तो आप सेव पे बिना सोचे समझे टिक कर सकते हैं। शॉर्टकट की पूछेगा तो कंट्रोल एस होगा, ठीक है। Which of the following applications we use to write website code? बताइए, वेबसाइट कोड लिखने के लिए हम निम्नलिखित में से किस एप्लीकेशन का उपयोग करते हैं? WordPad, Notepad, M S Word, PowerPoint. Answer क्या बनेगा? बी, Notepad एप्लीकेशन का इस्तेमाल हम वेबसाइट कोड लिखने के लिए करते हैं।
What is portrait and landscape in Notepad? Portrait और लैंडस्केप क्या है Notepad में? तो ये होगा आंसर ए, पेज ओरिएंटेशन। हमने एम एस वर्ड में भी पढ़ा था पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप जो होता है वो पेज ओरिएंटेशन है, तो Notepad में भी ये पेज ओरिएंटेशन ही कहलाता है। यहाँ से कई बार इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा गया है, in Notepad if the page orientation is horizontal then they are in dash. Notepad में यदि पेज ओरिएंटेशन हॉरिजॉन्टल है तो वे लैंडस्केप में है, पोर्ट्रेट में है, बोथ, नन ऑफ these. तो आंसर क्या होगा? ए, लैंडस्केप। लैंडस्केप पेज में, अ, जो है पेज का जो चौड़ाई होता है वो ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप याद रख सकते हैं। यही सेम क्वेश्चन इस तरीके से भी देखा गया है, in Notepad if the page orientation is vertical then they are in dash. Notepad में यदि पेज ओरिएंटेशन वर्टिकल में है तो वो जो है पोर्ट्रेट में है। पोर्ट्रेट में क्या होता है, पेज का जो लंबाई होता है वो आपको ज़्यादा दिखाई देता है इस तरीके से। यहाँ पे आपको दिखाते हैं, ये देखिए ये पेज जो आप देख रहे हैं तो ये पोर्ट्रेट पेज है और ये पेज जो आप देख रहे हैं ये है लैंडस्केप पेज, ठीक है। चलिए, which operating system does Notepad come with? Notepad किस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आता है? Linux, Windows, Mac OS, Android. Answer होगा बी, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में Notepad आता है। What is the zooming scale range in Notepad? Notepad में जूमिंग स्केल रेंज क्या है? 100, 200, 300, डी है zooming scale option is not available in Notepad. Notepad में जूमिंग स्केल विकल्प जो है अवेलेबल नहीं है। तो अगर आपको याद होगा तो हमने आपको बताया था कि Notepad में जूम इन जूम आउट का ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा कि Notepad में जूमिंग स्केल विकल्प जो है अवेलेबल नहीं है। तो हमने 19 MCQ को डिस्कस किया है। अब हम देखेंगे Notepad से रिलेटेड टॉप 20 शॉर्टकट कीज जो प्रीवियस ईयर में कई बार एग्जाम में देखने को मिला है। तो सबसे पहला देखिए, which shortcut key is used for help in Notepad. Notepad में हेल्प के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? तो हमने आपको बताया था कि जब भी आप Computer पे काम करते हैं और स्टक हो जाते हैं कहीं पे, चाहे आप किसी भी एप्लीकेशन पे हो, तो हेल्प के लिए हम F1 की का इस्तेमाल करते हैं। तो Notepad में भी वही शॉर्टकट की है।
Which shortcut key is used to create new file in Notepad? Notepad में एक नई फाइल बनाने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है? तो आंसर हो जाएगा डी, कंट्रोल प्लस एन। तो Notepad में भी आप कंट्रोल एन से एक नई फाइल क्रिएट कर सकते हैं, जिस तरीके से आपने पावर पॉइंट में देखा था, वर्ड में देखा था, एक्सेल में देखा था, इसी तरीके से आप Notepad में भी एक नई फाइल कंट्रोल एन की मदद से क्रिएट कर सकते हैं। Which shortcut key is used to open saved file in Notepad? Notepad में सेव की गई फाइल को खोलने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? तो आंसर क्या होगा? B, control plus O. Control plus O से जो भी सेव की गई फाइल है Notepad की, सारी आपको रिफ्लेक्ट होती है, जिसे हम कहते हैं एग्जिस्टिंग फाइल, तो वो आप कंट्रोल ओ से ओपन कर सकते हैं। Which shortcut key is used to cut selected text in Notepad? Notepad में सिलेक्टेड टेक्स्ट को कट करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज किया जाता है? तो आंसर क्या होगा? डी, कंट्रोल प्लस एक्स। जो हमने वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट में देखा था, वही शॉर्टकट की Notepad में भी इस्तेमाल की जाती है। सिलेक्टेड, अ, जो भी आपका टेक्स्ट होता है उसे कट कर सकते हैं। इसके बाद है, अ, what shortcut key is use to copy text in Notepad. Notepad में टेक्स्ट कॉपी करने के लिए किस शॉर्टकट का इस्तेमाल किया जाता है? तो कॉपी के लिए आप कंट्रोल प्लस सी का इस्तेमाल करेंगे, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर डी बनेगा। What shortcut is used to paste text in Notepad? अब आपने जो भी टेक्स्ट को कट किया है या कॉपी किया है उसे अगर Notepad में पेस्ट करना चाहते हैं तो कौन सी शॉर्टकट का इस्तेमाल करेंगे? तो यहाँ पे आंसर बनेगा C, control plus V. Control V से आप किसी भी टेक्स्ट को जो आपने कट या कॉपी किया है पेस्ट कर सकते हैं। पेस्ट स्टार्ट होता है पी से, लेकिन इसकी शॉर्टकट होती है भी। अगला क्वेश्चन देखिए, which shortcut key is used to save the file in Notepad? Notepad में फाइल को सेव करने के लिए किस शॉर्टकट का इस्तेमाल किया जाता है? तो आंसर होगा ए, कंट्रोल प्लस एस। तो कंट्रोल एस की मदद से आप Notepad की फाइल को सेव कर सकते हैं। What is the shortcut to delete text in Notepad? कई बार एग्जाम में ये भी पूछा गया है कि Notepad में टेक्स्ट डिलीट करने का शॉर्टकट क्या है। तो दिया गया है बैक स्पेस, यानी कि बैक स्पेस की से आप किसी, अ, टेक्स्ट को डिलीट कर सकते हैं। डिलीट की, सी है टैब, डी है शिफ्ट प्लस टैब। यहाँ पे आंसर क्या होगा? B, delete. Notepad में टेक्स्ट को डिलीट करने का शॉर्टकट होता है डिलीट। यहाँ पे देखिए Back space की का इस्तेमाल हम करते हैं टू डिलीट टेक्स्ट। एक सेकेंड यहाँ पे रुकिएगा। बैक स्पेस की का हम इस्तेमाल करते हैं to delete text to the left of the cursor. जब कर्सर के लेफ्ट से किसी टेक्स्ट को डिलीट करना होता है तो हम बैक स्पेस का इस्तेमाल करते हैं और डिलीट की का इस्तेमाल तब किया जाता है जब कर्सर के राइट साइड से टेक्स्ट को डिलीट किया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। लेकिन अगर ये क्वेश्चन पूछता है कि Notepad में टेक्स्ट डिलीट करने का शॉर्टकट क्या है तो आंसर बी होगा डिलीट की। What is the shortcut to move text forward in Notepad? Notepad में टेक्स्ट को आगे बढ़ाने का शॉर्टकट क्या है? तो आंसर होगा ए टैब। टैब की से आप टेक्स्ट को आगे बढ़ा सकते हैं। What is the shortcut to move text backward in Notepad? Notepad में टेक्स्ट को बैकवर्ड यानी कि पीछे की ओर ले जाने का शॉर्टकट क्या है? तो इसके लिए आपको शिफ्ट प्लस टैब का इस्तेमाल करना होगा, तो करेक्ट आंसर बी होगा। What is the shortcut to move text down in Notepad? Notepad में टेक्स्ट को डाउन मूव करने के लिए यानी कि नीचे ले जाने का शॉर्टकट क्या है? तो आंसर होगा डाउन एरो। अगर यही आपको अप ले जाना है यानी कि ऊपर ले जाना है तो इसके लिए शॉर्टकट इस्तेमाल होगा अप एरो। तो ये भी आप याद रखिएगा। Which shortcut key is used to insert date and time in Notepad? Notepad में आप शॉर्टकट की की मदद से डेट और टाइम भी इंसर्ट कर सकते हैं। तो बताइए यहाँ पे कौन सी शॉर्टकट की है जिसकी मदद से आप Notepad में डेट और टाइम इंसर्ट कर सकते हैं? तो आंसर बनेगा सी एफ फाइव। फंक्शन की एफ फाइव की मदद से डेट और टाइम इंसर्ट किया जाता है Notepad में। अगला क्वेश्चन है, which shortcut key is used to select all in Notepad? Notepad में सभी को सिलेक्ट करने के लिए किस शॉर्टकट का इस्तेमाल किया जाता है? तो आंसर बनेगा A, control plus A shortcut key की मदद से जितना भी टेक्स्ट आपका Notepad में होता है एक ही बार में सिलेक्ट हो जाता है। Which shortcut key is used for undo a work in Notepad? Notepad में किसी वर्क को अंडू करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल होती है? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा C, control plus Z. Control Z से आप अपने वर्क को अंडू करते हैं। इसके बाद है which shortcut key is used to find next in Notepad? Notepad में फाइंड नेक्स्ट के लिए कौन सी शॉर्टकट की है? तो करेक्ट आंसर होगा C, F three.
Which shortcut key is used to go to in Notepad? Notepad में गो टू के लिए कौन सी शॉर्टकट की है? तो आंसर हो जाएगा B, control plus G. Next question है कि Notepad में फाइंड के लिए कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? तो फाइंड के लिए हम करते हैं कंट्रोल प्लस एफ का इस्तेमाल। इसके बाद देखिए, which shortcut key is used to replace in Notepad? Notepad में अगर आपको रिप्लेस करना है, यानी कि एक पर्टिकुलर टेक्स्ट से दूसरे को रिप्लेस करना है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस एच का इस्तेमाल करेंगे। करेक्ट आंसर सी होगा। रिप्लेस स्टार्ट होता है आर से, लेकिन शॉर्टकट की कंट्रोल एच होती है, जो आपको याद रखना है। इसके बाद है ट्वेंटियथ क्वेश्चन है, देन आपका मॉक टेस्ट होगा, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। Which shortcut key is used to print a file in Notepad? Notepad में किसी फाइल को प्रिंट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की उपयोग की जाती है? तो प्रिंट के लिए हम इस्तेमाल करते हैं कंट्रोल प्लस पी का। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पे आपको टेन नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे Notepad से रिलेटेड। तो दस में से आप कितने क्वेश्चन को सही कर पाते हैं Video के एंड में बताइएगा। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, which shortcut key is used to cut text from one place and paste them another place? यानी कि टेक्स्ट को एक प्लेस से कट करके दूसरे प्लेस पर पेस्ट करने के लिए या कह सकते हैं ले जाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे बेसिकली आपसे पूछा क्या है, कट करने का शॉर्टकट। तो कट का शॉर्टकट क्या होता है, कंट्रोल प्लस एक्स। ठीक है, तो कंट्रोल एक्स से आप कट कर सकते हैं। पेस्ट के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं इस क्वेश्चन में बताइए। What is the shortcut to paste text after cutting और copying text in Notepad? Notepad में टेक्स्ट को कट करने, कट करके या कॉपी करके करने के बाद आपको पेस्ट करना हो तो कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल होती है? तो पेस्ट के लिए हम कंट्रोल भी का इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी क्वेश्चन इस तरीके से एग्जाम में देखा गया है। अगला देखिए, how do you create a new file in Notepad? Notepad में आप एक नई फाइल कैसे बना सकते हैं, यानी कि क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है ए, बी, सी और डी। बताइए आंसर क्या होगा।
ए होगा select new from the file menu. आप क्या करेंगे, फाइल मेन्यू में जाएंगे, वहां से आपको न्यू सिलेक्ट करना है, तो आप Notepad में एक नई फाइल क्रिएट कर पाएंगे। फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, what is the shortcut to save text in Notepad. Notepad में आपको टेक्स्ट को सेव करना है, तो कौन सी शॉर्टकट इस्तेमाल होगी? फटाफट से आंसर बताइए। डी होगा, control plus S. Which of the following command available in format tab. निम्नलिखित में से कौन सा कमांड फॉर्मेट टैब में उपलब्ध है? Font, word wrap, A and B both, none of these. तो अगर आपको याद होगा तो हमने आपको बताया है कि फॉर्मेट टैब में केवल दो ही जो है कमांड या कह सकते हैं विकल्प पाए जाते हैं। पहला था फॉन्ट और एक था वर्ड रैप। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा? सी बनेगा, A and B both. What will happen if word wrap is not enabled in Notepad application? यदि Notepad एप्लीकेशन में वर्ड रैप इनेबल नहीं है तो क्या होगा? तो एक बार सभी को आप रीड कर लीजिए, क्या होगा answer? C, the letters will be typed in a single line till enter key is pressed. यानी कि अगर Notepad में वर्ड रैप जो ये फीचर है ये इनेबल ना हो तो क्या होगा, जो भी आप टाइप करेंगे वो सिंगल लाइन में टाइप होते रहेगा जब तक कि आप एंटर की प्रेस ना करें। इसीलिए हम वर्ड रैप फीचर को हमेशा इनेबल करके रखते हैं। जैसे ही एक लाइन कंप्लीट हो, हमारा जो कर्सर है अपने आप सेकेंड लाइन में आ जाए, हमें एंटर की प्रेस करने की ज़रूरत ना पड़े। What is executable file of Notepad? Notepad की एग्जीक्यूटेबल फाइल क्या है? तो Notepad क्या है? टेक्स्ट एडिटर है। तो इसका आंसर क्या होगा? B, T X T. How can Notepad be open? बताइए Notepad कैसे खोला जा सकता है? ए कंट्रोल एन की मदद से, बी है अल्ट प्लस एफ, सी है window plus R, type Notepad and press enter, और डी है click on the start button. सही आंसर क्या होगा? सी हो जाएगा। आपको क्या करना है, विंडो प्लस आर की प्रेस करना है, फिर Notepad आपको टाइप करना है, रन कमांड जो ओपन होता है, देन आपको एंटर की प्रेस करना है। ये हमने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि Notepad ओपन करने का ये भी एक तरीका है, कई बार एग्जाम में ये पूछा गया है, तो आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, what is the shortcut to move text backward in notepad. Notepad में टेक्स्ट को बैकवर्ड यानी कि पीछे की ओर ले जाने का शॉर्टकट क्या है? तो आंसर हो जाएगा ए, कंट्रोल प्लस जेड। यहाँ पे देखिए, the shortcut to move text backwards, backwards का मीनिंग होता है अंडू भी आप कह सकते हैं, तो इसके लिए हम कंट्रोल जेड का इस्तेमाल करते हैं। ये कैसे काम करता है? सपोज आपने एक पैराग्राफ लिखा Notepad में और वो पैराग्राफ आपसे गलती से डिलीट हो जाता है, तो आप क्या करेंगे, फिर से उस पैराग्राफ को टाइप, टाइप करेंगे। इससे क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो कंप्यूटर आपको ऐसी फैसिलिटी देता है कि आप एक ही बार में अगर आप शॉर्टकट जानते हैं तो उस पैराग्राफ को वापस ला सकते हैं। तो इसके लिए आप कंट्रोल प्लस जेड का इस्तेमाल करेंगे। इसी को कहते हैं बैकवर्ड एक्शन या फिर अंडू कह सकते हैं। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद आप बताएंगे कि टेन में से आपने कितने क्वेश्चन को सही किया है। What is the shortcut to move text forward in notepad? Notepad में टेक्स्ट को आगे बढ़ाने का शॉर्टकट क्या है? तो इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे कंट्रोल प्लस वाई का। करेक्ट आंसर बी होगा। देखिए, फॉरवर्ड का मीनिंग होता है रीडू, तो Notepad में रीडू के लिए हम कंट्रोल वाई का इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे ही आप कोई पैराग्राफ टाइप करते हैं, अगर वो डिलीट हो जाता है तो आप कंट्रोल जेड करते हैं तो वापस आता है। अगर आप उसे फिर से डिलीट करते हैं तो कंट्रोल वाई आप कर दीजिए तो वो डिलीट हो जाएगा। तो यानी कि जो रीडू एक्शन है ये अंडू के बाद एक्टिवेट होता है और कंट्रोल जेड कंट्रोल वाई ये दोनों साथ में इस्तेमाल किए जाते हैं, तो दोनों आपको याद रखना है। टेन में से आपने कितने क्वेश्चन को सही किया है Video के कमेंट में आपको लिख के बताना है। Video पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, SHARE कर दीजिए। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए अगर आप हमारे channel पे नए हैं तो SUBSCRIBE किए बगैर मत जाइएगा।